गर्पवती कुतिया और लालची तंदूरी चिकन वाली भाग दो अंजु बहुत खुश थी कि अब उसकी मा ने भी गंगा को रखने के लिए हामी भरती है लेकिन सोमा देवी ने गंगा को अपने घर में आराम करने के लिए नहीं बल्कि अपने काम करवाने के लिए रखा था दो समय का खाना कहां उसे मुफ्त में खाने देती गंगा के घर में आते ही सोमा देवी के उस पर अत्याचार शुरू हो जाते है सोमा देवी गर्वती गंगा को बिना खाना और पानी दिये, पूरा-पूरा दिन अपने साथ चिकन की ठेले पर ले जाती है मा तुम बहुत गलत कर रही हो, मैं तो खुश्टी की चलो गंगा घर में आई है, मेरा मन लगा रहेगा, वो मेरे साथ रहेगी, मैं उसके साथ खूब खेलूँगी लेकिन तुम तो उसे पूरा-पूरा दिन अपने साथ ठेले पर ले जाती हो, वो गर्वती है, तुम देख नहीं रही हो, वो कितनी कमजोर हो गई है, ना तो तुम उसे खाना देती हो, ना पानी देती हो अंजू बेटी, तुम अभी बहुत नादान हो, इन कुत्तों के साथ इतना लगाओ मत रखो, मैं जानती हो इन कुत्तों की फित्रत कैसी होती है, जिस थाली में खाते हैं, तुम इस कुतिया से दूरी रहो लेकिन बेटी गंगा तो गर्वती है, तुम जानती हो ना गर्वती चाहे इनसान हो या जानवर, उसे उस समय कितनी तकलीफ होती है, क्या स्थिती होती है उस समय, आखिर तुम भी तो एक औरत हो, तुमने भी एक बेटी को जनम दिया है, याद होगा तुम्हें भी कि उस स में तुम्हारी क्या इस्थिती थी बहुत गलत बात है बेटी ये तुम उसे एक समय का भी ढंक से खाना नहीं देती हो और पूरा पूरा देन उसे चिकन की ठेले पर खड़ा रखती हो देखो तो वो कितनी कमजोर लग रही है हा सो मा मा बिल्कुल सही कह रही है ये पाप है गंगा जानवर है तो क्या हुआ उसे तकलिफ नहीं होती है क्या सारा दिन वो तुम्हारे साथ भोकी प्यासी धोप में खड़ी रहती है जरा सोचो उस पर और उसके बच्चे पर क्या गुजर रही होगी आए हाए हाए तुम लोगों को बड़ा तरस आ रहा है इस पर घर पर बैट कर आराम से खाने को मिल रहा है न इसलिए बड़ी बड़ी बाते आ रही है जब बाहर जाकर कमाना पड़ता तब पता चलता तुम लोगों को मैंने इस कुटिया को घर में रहने की अजाज़त सिर्फ इसले दी है ताकि ये मेरे साथ काम में हाथ बटाए ना कि घर पर मुफ्त की रोटिया थोड़े जैसे तुम लोग तोड़ रहे हो मैं कह देती हूँ मेरे काम में टांग मत अड़ाओ नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा चल गंगा मेरे साथ चल सोमा देवी अपने पती और सास पर गुसा करके वहां से गंगा को लेकर ठेले पर चली जाती है बिचारी भूकी प्यासी गंगा पूरा दिन ठेले पर दूसरे कुतों को चिकन के ठेले से दूर रखने का काम करती है और सारा दिन खड़े रहकर पहरा देती है इतने तकलीफ में होने के बावजूद उफ तक नहीं करती है सोमा के ठेले पर चिकन के धेल लगे होते हैं गंगा भूकी प्यासी भी होती है लेकिन मजाल है कि कभी वो वहाँ से चिकन का एक पीस उठा कर भी खाए मनुज बेटा, शायद हमने गंगा को घर में लाकर गलती कर दी हमारे घर से जादा वो पहले खुश थी यहाँ पर उस पर बहुत अत्याचार हो रहे है सोमा उसके साथ बहुत गलत कर रही है हाँ मा, तुम सही कह रही हो सोमा सही नहीं कर रही है उसके आगे किसी की चलती भी तो नहीं है अरे ओ गंगा, अच्छे से पहरा दे अच्छे से देख आसपास कोई आवारा कुत्ता तो नहीं है अगर कोई एक भी कुत्ता मांस पर जप्टा ना तो तेरी खेर नहीं डंडे से खूब पिटाई करूँगी मैं तेरी नहीं मालकिन आप चिंता न करिये मैं यहां खड़ी हूँ, मैं पूरा पैरा दे रही हूँ मैं किसी भी आवारा कुत्ते को यहां आसपास भटकने नहीं दूगी अरे देखो तो, कितनी अच्छी कुतिया है सोमा, यह कुतिया तुम कहां से लेकर आई हो जब से ये कुटिया आई है तब से तुम्हारा व्यापार तो डबल हो गया है क्यूंकि अब तुझे तो अवारे कुटे भी तंग नहीं करते हैं बिल्कुल इंसानों की तरह काम कर रही है आखिर कहां मिली तुझे इतनी अच्छी कुटिया अरे ऐसे ही थोड़ी पैरा दे रही है भर-भर कर खाना खिलाती हो मैं इसे कोई मुफ्त में काम नहीं कर रही है ये सुबा शाम खूब खाती है क्यूं जूट बोल रही है मालकिन आप तो मुझे एक समय का खाना भी ढंक से नहीं देती और पूरा-पूरा दिन यहां पर खड़े-खड़े मुझे से पहरेदारी करवाती है अगर मुझे अंजू बिटिया से लगाव नहीं होता तो मैं तो कब का यहां से जा चुकी होती खाना ना मिलने के कारण और पूरा-पूरा दिन गर्मी और धूप में पहरा देने के कारण गंगा बहुत कमजोर हो चुकी थी अंजू मनोझ और मनोझ की मा को गंगा के साद बहुत लगाव था शाम को जब गंगा सोमा के साद घर आती है तो तीनों मिलकर गंगा को अच्छे से खाना खिलाते हैं ये लो गंगा खाना खालो मैं जानती हूँ मेरी बाप बहुत बुरी है तुम्हारे साथ बहुत गलत कर रही है तुम्हें अच्छे से खाना भी नहीं देती और ऐसी अवस्ता में तुमसे सारा काम करवाती है गंगा हमारे घर में तुम्हारे साथ बहुत बुरा हो रहा है पर हम बेबस हैं, हम कुछ नहीं कर सकते तुम्हें भर पेट खाना भी नहीं मिल रहा है अब तो बस भगवान से यही प्रार्तना करती हूँ कि तुम्हारा बच्चा तंदोरोस्त और स्वस्त पैदा हो और हमारी इन गलतियों के लिए हमें माफ कर देना मेरी बच्ची, गंगा आप सब मत रोए, मुझे बहुत दुख होता है जब आप रोते है यह आप लोगों का प्यार ही तो है जो मैं यहाँ इस घर में रुकी हूँ अगर आप लोग मुझे से इतना प्यार न करते होते और अंजू बिटिया के साथ मेरे इतना लगावना होता तो मैं कब का यहाँ से जा चुकी होती बस आप चिंता मत करिये सब ठीक हो जाएगा देख लेना एक दिन मालकिन भी मुझे बहुत प्यार करेंगी और मुझे दिल से अपना लेंगी फिर एक दिन की बात है शाम का समय हो रहा था सोमा चिकन का ठेला बंद करके निकलने ही वाली थी और चिकन के शायद एक या दो ही पीस बचे हुए थे उपर से गंगा को सुबह से लेकर शाम तक कुछ न खाने की वज़ह से बहुत भूख लगी हुई थी बहुत भूख लग रही है क्या करूँ मालकिन ने बहुत जादा समय लगा दिया है ठेला बंद करने में मेरे पेट में तो चुहे दोड रहे है सुबह से लेकर अब तक मेरा बच्चा भूखा प्यासा है उसे बहुत भूख लग रही होगी क्या करो मालकिन जल्दी ठेला भी तो नहीं बंद कर रही है अभी न जाने कितना समय लगेगा मालकिन को ठेला बंद करने में और घर जाने में सोमा अगले दिन के लिए सेट के पास चिकन का ओर्डर दे रहे जाती है और वहीं ठेले पर चिकन के दो तीन पीस देख कर गंगा का बहुत जी ललचाने लगता है उसे चिकन देख कर और ज़्यादा भूख लगने लगी आज से पहले गंगा ने ऐसा कभी नहीं किया था कि ठेले पर बन रहे चिकन पर कभी नजर डाले लेकिन आज उसे बहुत ज़्यादा भूख लगी थी और भूख के मारे वो बेहाल हो रही थी क्या करूँ बहुत ज्यादा भूख लग रही है चिकन के दो पीस ठेले पर बचे हुए है खा लूँ क्या अकर नहीं कहाँगी तो क्या पता भूखे पेट मेरा बच्चा ही ना मर जाए ऐसा करती हो खाई लेती हो वैसे भी अब मालकिन ठेला बंद करने ही वाली है तो ये दो पीस कौन ही खरी देगा गंगा चिकन के दो पीस खा लेती है चिकन खाते हुए उसे सोमा देख लेती है और उस पर बहुत गुस्सा करती है बेशेरम चोर कुतिया तू तो कहती थी मालकिन कभी भी शिकायत का मौका नहीं दूगी और आज तेरी असलियत सामने आ गई जरा सी मेरी नजर क्या हटी तू ने तो पूरे ठेले परी अपना मूझ अमा लिया चिकन चुरा कर खा रही है तुझे तो अभी बताती हो मैं सोमा गर्ववती गंगा को इतनी सी गलती के लिए डंडे से खूब मारती है गंगा बेचारी उस पर पलटवार करने की बजाए चुप चाप मार सह लेती है अब तेरे लिए मेरे घर में कोई जगा नहीं है तूने मेरा यकीन तोड़ा है अब तुझे मैं अपने घर में नहीं रखूँगी जहां मर्जी वहाँ जा लेकिन आज के बाद तुम मेरे घर में नहीं रहोगी नहीं, मलकिन मुझे बाफ कर दीचे मुझसे गलती हो गई बहुत भूख लग रही थी पीट में मेरा बच्चा भी भूखा था घर से निकाल देती है इस बात के लिए अपने घर वालों को भी खूब सुनाती है जब घर वालों को इस बारे में पता चलता है तो वो बहुत दुखी होते है देखा, तुम लोगों की गंगा यकीन करके उसे घर में रखा था अगर किसी ने भी उसे घर में आने की अनुमती दी तो सबसे पहले मैं उसे ही घर से बाहर निकालूँगी मा तुम बहुत गलत कर रही हो गंगा के साथ अगर उसने दोपीज खा भी ले तो क्या हो गया तुम उसे खाना भी तो नहीं देती हो सुबर से शाम तक उसे अपने साथ ठेले पर रखती हो तुम तो इतनी कंजूसों की चिकन की बची होई हड़ी भी उसे नहीं देती शायद उसे बहुत भूक लग रही होगी इसलिए उसने खा लिया गंगा के लिए अंजू मनोज और उसकी मा बहुत दुखी थे दूसरी तरफ बिचारी गंगा कहीं नहीं जाती है जख्मी हालत में घर के ठीक बाहर आकर बैट जाती है इसी उमीद में कि शायद उसकी मालकिन उसे माफ करके अपना ले बेटा देख तो हमारी गंगा कितनी वफादार है सोमा ने उस पर कितना अत्याचार किया उसे मारा उसे जख्मी किया लेकिन फिर भी हमारे साथ उसे इतना प्यार है कि घर के बाहर आकर पहरा दे रही है हाँ मा मैं तो कहता हूँ कि भगवान अब तू ही कोई चमतकार करके दिखा जिससे कि सोमा को थोड़ी सी अकल आ जाए और वो गंगा को वापस से घर में रख ले फिर एक दिन की बात है सोमा शाम के समय अपना काम खत्म करके ठेला बंद करके घर लोट रही थी आज का तो दिनी खराब था धंका एक भी ग्रहक नहीं आया और इतना सारा चिकन बच गया ऐसा गरती हूँ कि चिकन को पैक करके घर ले जाती हूँ सोमा बचा हुआ चिकन पैक करके शाम को घर लोट रही थी कि तभी ना जानी कहां से खुंखार और आवारा कुत्तों ने उस पर नज़र रखी हूई थी सारे कुत्ते सोमा को घेर लेते हैं और चिकन को उससे छीन ले लगते हैं लेकिन सोमा चिकन को कुत्तों से बचाने लगती है जब सोमा चिकन को कुट्टों से बचाने लगती है, कुट्टों को सोमा पर बहुत गुसा आता है और कुट्टे चिकन छोड़ कर सोमा पर ही तूट पड़ते हैं और उसे काटने लगते है सोमा बहुत चीकती और चिलाती है कुट्टे उसे जमीन पर गिरा देते हैं और उसे बहुत काटने लगते हैं थोड़ी ही समय में उसके प्राण चले जाते अगर वहाँ पर गंगा नहीं आती गंगा कुट्टों से अपनी मालकिन सोमा की जान बचा लेती है सारे कुट्टे गंगा की भाषा को समझ कर सोमा को चोड़कर चिकन उठा कर ले जाते हैं सोमा मरते मरते बचती है और तब जाकर उसकी आँख खुलती है कि आज अगर गंगा नहीं होती तो वो जिन्दा नहीं होती इसके बाद सोमा अपने किये के लिए बहुत शर्मिंदा होती है और गंगा से माफी मांगती है मुझे माफ कर दो गंगा मैंने तुम्हारे साथ कितना गलत किया तुम्हारी गर्मावस्था को भी नहीं समझा तुम पर कितने अत्याचार किये तुम्हें मारा पीटा घर से निकाला लेकिन फिर भी तुम इतनी वफादार निकली अगर तुम ना होती तो शायद आज मैं ना होती मेरे प्राण चले जाते लेकिन समय पर आकर तुमने मुझे बचा लिया मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो कोई बात नहीं मालकिन, आपकी जान बच गई मेरे इससे बढ़कर खुशी की बात और कोई नहीं है सुमा, तुम ठीक तो हो ना, शुकर है तुम सही सलामत हो मैंने सोच लिया है, आज के बाद तुम्हें कोई काम करने नहीं दूँगा अब से मैं खुदी काम पर जाया करूँगा शुकर है भगवान का, गंगा को समय रहते भेश दिया और मेरी बहु की जान बच गई पर ना आज हम क्या देखते माजी मैं चाहती हूँ कि गंगा आज के बाद हमारे साथ रहे मैं उसकी गर्भावस्ता में सेवा करके अपने पापों का प्रैश्चित करना चाहती हूँ सच माँ, अब गंगा हमारे साथ हमारे घर में ही रहेगी फिर तो मैं गंगा और गंगा का बच्चा खूब सारी मस्ती करेंगे सोमा को अब अपनी सभी गलतियों का एहसास हो गया था वो अब अपनी सास और पती को भी ताने मारना छूड़ देती है अब उनके साथ भी अच्छे से व्यवहार करती है साथ में गंगा को अपने घर में रखकर उसकी खूब सेवा करती है और उसे प्यार देती है ताकि हमारी सारी नई वीडियोस आप सबसे पहले देख सकें